हेलो एवरीपड़ी वेल्कम बैक टुम यूरूप चानल आज के वीडियो में लोग डिस्कस करेंगे ग्रामबरता प्रकाशिका एंड हो तुम पैशार नौक्षों के बारे में और उसके बाद हम लोग का पर्टिकुलर्ली निउस्पेपर या जर्नल से रिलेटेड किस्सा ख लग बताई थी बैसिकली मैगजीन जैसे होते हैं बट यहां पर थोड़ा सा हाई प्रोफेशनल लैंग्वेज का यूज किया जाता है so that हम जो educated section है society का उसको influence कर सके अपना बात उस educated section तक पहुचा सके यह हमारा main motive होता है so gram बरता प्रकाशिका प्रकाशिका यस मैं spelling चेक करें थी starting में एक monthly journal था यानि month में एक बार चपता था फिर इसको convert करके fortnightly बनाया गया यानि महीने में एक बार चपता था अब 15-15 दिन में चपना शुरू हुआ fortnightly यानि हर 15 दिन में तो महीने में दो बार हो गया ना 15 प्लस 15 तो महीने में दो बार हो गया फिर इसको और भी जादा frequent बनाने के लिए weekly journal कर दिया गया तो exam back question आता है कि ग्राम बरता प्रकाशिका कैसा जर्नल था स्टार्टिंग में तो स्टार्टिंग में तो monthly जर्नल था फिर fortnightly और फिर ultimately weekly बना उसके बाद यह बेंगॉली लैंग्विज में था as the name suggests ग्राम बरता प्रकाशिका नाम से समझ में रहा है कि बेंगॉली लैंग्विज में था इसके एडिटर का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से कंगाल हरीनाथ मजुंग्दार कई बार कंगाल नहीं लिखा होता सिर्फ हरीनाथ मजुंग्दार ही लिखा होता है option के अंदर तो हरीनाथ मजुंदार ज 박च अब देखो यह कंगाल शब्ड़ाइट पटा अट बढ़ रहा है जो लोग Hindi जानते है वो लोग जानते होंगे कि कंगाल हिंदी में एक शब्द है जिसका सिंपल मतलब होता है कि ऐसा इंसान जिसके पास कुछ नहीं है जो बिलकुल बैंक्रप्ट हो गया बैंक्रप्ट का मतलब जिसके पॉकेट में दो काचा भी नियां कि और अपना कटा सके सब्सक्राइब के कानगाल कि हम कनगाल उचुके में अनाती अणерी मतलब होता है और ये अनात तो यह पछा NATO जिसके अपान नहीं है उसका जिंदगी बहुत गरीबी में पीतेगा मम्मी नहीं है ख्याल रखने के लिए पापा नहीं है फिनांशल सपोर्ट देने के लिए एकनोमिक सपोर्ट देने के लिए तो जाहिड सी बात है कि बच्चा बहुत ही ज़ादा गरीबी में अपना दिन इन्हों ने नोटिस किया कि बच्च्पन में ही इन्होंने देखा कि जितने भी न्यूस पेपर्स हैं उस समय के इनके बच्च्पन के समय की बात है बहुतिना अर्टिकल्स उने वगेरा वगेरा यानि जितने भी अत्यचार की बात हो रहे थी दुख की बात हो रहे थी जो इंडियन्स को सहना पढ़ रहा था उस समय वो जाधा सर डेवलप्ट एरियास की बाते निउस्पेपर्स में उठाई जा रही थी तो कंगाल हरिनाथ जी के दिमाग में आया कि यार जो भी situation होता है कड़ा से कड़ा situation जो अंग्रेज हमारे साथ बुरा से बुरा चीज करते हैं उसका सबसे जाधा असर गाउं वासियों को होता है सबसे जाधा असर उन गाउं में रहने वाले villagers को होता है जिनके पास दो वक्त का खाना भी नसीब से नहीं मिलता और ये इमोशनली फील भी कर सकते थे क्योंकि उन्होंने खुद गरीबी में जिंदगी काटा था तो कंगाल हरिना जी ने सोचा कि क्यों न एक ऐसा राइटिंग चापा जाए जिसमें हम विलेजर्स के बारे में लिखें कि अंग्रेजों के कारण विलेजर्स को ये जो अंडर डे ढॉलिजर्स के बारे में बतायाघिया कि इखिए घ्रामबरता प्रकाशी के स्टार्टिंग में एक मंतली था फिर fortnightly और ultimately weekly journal बना और basically Bengali language में चपता था इसके editor का नाम है कंगाल हरिनात मजुमदार कंगाल हरिनात मजुमदार बहुत ही कम उम्र में अनात बन गये थे बहुत ही गरीबी में उन्होंने अपना जिंदगी काटा था उन्होंने notice किया था कि उस समय के contemporary यानि उस समय के जो newspapers थे वो जादा urban news चापते थे urban का मतलब होता है developed इलाका developed इलाके के बारे में news चापा जाता था कि इस particular village में जो थोड़ा सा developed होगा वहाँ पे villagers को क्या समस्या सहना पढ़ रहा है लेकिन एकडम पिछड़े पिछड़े गाउं का तो discussion किसी भी newspaper के अंदर किसी भी journal magazine के अंदर नहीं था तो कंगाल हरिनात मजमदार चुकी उस दर्द को समझते थे तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना गाउं के अलाके का news चापा जाए और पुरे दुनिया को ये संदेशा दिया जाए ये बताया जाए कि देखिए villagers हमारे जो जिनके पास दो वक्त का रोटी भी नहीं खाने के लिए उनको किस तरीके से अंग्रेजों के प्रेशर के अंदर tax भरना पढ़ रहा है अंग्रेजों के प्रेशर के अंदर कितना वो दपते जा रहे हैं कितने विलेजर्स दम तोड़ दे रहे हैं मर जा रहे हैं ये सारे information उन्होंने चापने के बारे में कोशिश किया so that आदर से जादर इंडियन को खबर तो हो at least कि हमारे जो रूरल विलेजर्स हैं जो बहुत ही पिछड़े इलाके के हमारे गाउवासी हैं उनके साथ क्या-क्या अत्याचार हो रहा है ultimately हम लोग देखेंगे कि ग्रामबरता प्रकाशिका का works क्या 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 आखिर इसने किया तो ग्रामबरता प्रकाशिका को काफी लोग मानते हैं कि ये reflection था village life in the contemporary Bengal उस समय के Bengal में contemporary Bengal यानि उस समय के Bengal में जो गाउं का रहन सहन था कहीं न कहीं उसके बारे में ग्रामबरता प्रकाशिका के अंदर discussion हुआ तो ऐसा लगता था कि village life का एक reflection एक जलक उस journal के अंदर पेश किया गया है second बात कंगाल हरिनाथ जी ने इसमें साफ तोर पे लिखा कि जमिंदार्स ही सबसे बड़े अत्याचारी हैं अंग्रेस तो ही अत्याचारी लेकिन उनके जो चम्चे हैं जमिंदार्स वो कम अत्याचारी नहीं है ये बात openly कंगाल हरिनाथ मजुमदार ने अपने इस journal में लिखा ultimately इनका main लक्ष ये भी था कि लोगों के सामने at least रखा जाई ये बात कि हमारे villagers को कितना जादा दुख सहना पड़ा है अब तक जो city areas में थे उनको क्या पता कि जो villagers हैं जो गाओं के इलाके में रहने वाले हमारे देश के बहुत ही छोटे छोटे किसान workers हैं उनके साथ कैसा वहवार कर रहे हैं अंग्रेज कैसे वो लोग मर रहे हैं दो वक्त की रोटी नहीं निकाल पा रहे हैं तो उनका दर्ध अब तक तो किसी को पता ही नहीं था लेकिन इसके बारे में ग्रामबरता प्रकाशिका के त्रू लोगों को पता चला कि अरे बाबा हमारे जो प्यारे-प्यारे किसान भाईजान है वो सर उनके साथ क्या किया जा रहा है तो यह इन्फर्मेशन इंडियांस तक फैलाने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है ग्रामबर्ता प्रकाशिका ने अपने इस जर्नल के अंदर इन्होंने लिट्रेचर फिलोजोफी साइन्स इन सब के बारे में कुछ आर्टिकल्स भी छापे लोगों को एजुकेट करने की कोशिश करी और इंपॉर्टेंट फिगर जैसे क इस आर्टिकल के अंदर पब्लिश हुए थे तुम लोग को अगर आगे फॉर्वर्ट कर देना है देन यू कैन पॉर्शूर ग्रामबर्ता प्रकाशिका 1863 टू 1885 स्टार्टिंग में मंतली देन फोटनाइटली एन अल्टिमेटली वीक्ली इसके एडिटर का नाम कंगाल हर इनात मजुमदार बहुत ही गरीब परिवार से थे अनाथ बन चुके थे बच्पन से इन्होंने नोटिस किया कि जो बड़े-बड़े दिगज न्यूस पेपर्स हैं वो तो सिर्फ डेवलप्ट एरियास की न्यूस चाप रहें लेकिन हमारे प्यारे चोटे-चोटे बहुत पिछडे गाओं वाले विलेजर का तो न्यूस कोई चापी नहीं रहा है इसी डिसिजन के साथ ग्रामबर्ता प्रकाशिका ने विलेज लाइफ का खुला रूप में डिसकेशन किया अपने इस जर्नल के अंदर तो ऐसा लगता था कि विलेज लाइफ का जलक दिख रहा है इस ग्रामबर्ता प्रकाशिका के अंदर इन्होंने लिखा साथ ग्रामबर्ता प्रकाशिका के अंदर इन्होंने लिखा साथ ग्रामबर्ता प्रकाशिका के अंदर इन्होंने लोगों को ये बताने की कोशिश करी कि कितने जादा पीडित है हमारे कितने जादा डाउन ट्र रविद्ना टेगोर जी भी है, उन्होंने भी काफी अपने एसेज सब्मिट किये, पब्लिश करने के लिए इस जर्णल के अंतर, सो एक्जाम में यही इतना ही दूर से क्वेशन आ सकता है, एक दो पॉइंट अगर एक्स्ट्रा कहीं से आ गया, तो फिर टेस्ट पेपर सॉल्ट करने के दौरान तुमको पता चलेगा, अब इसके साथ हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, खुतम पैशार नौक्षो, अब हम लोग डिस्कस करते हैं, हुतम पैशार नौक्षो, तो देखो, अजीफ सा नाम है जब मैं पहली बार सुन रही थी, मी बिंग, नón. बिंग ऑली, मेरे लिए लिए तो अजीब ही लगता ह तो हुतुम पैशार नौक्षा सबसे पहले बात यह एक बोग था ठीक है नहीं यह एक नियूस्पेपर था नहीं जर्नल नहीं मैगजिन यह एक बोग था अल्रेट अब यहापे जरा ध्यान से सुनना पैशा जो होता है पैशा का मतलब होता है हिंदी में क्या बोलते हैं उल्लू और नौक्षा नौक्षा डिस नौट मीन मैप ऐसा नहीं कि इंडिया का नक्षा इसका बात नहीं हो रहा है नौक्षा इस टाइप ऑफ राइटिंग जहां पर उपर से पढ़के तुमको आजी कोई ऐसा मीम है मीम समझते हैं तुम लोग ऐसा जोक है जिसको उपर उपर से पढ़के तुमको हसी आ गया लेकिन तुमने डीपली जब उसको पढ़ा जब उसको समझा तो शायद उसके अंदर इंडिया का गरीबी को दर्शाय गया था बात समझ पारे हो तो ऐसे राइटि को बुलते हैं नौक्षा तो हुत्म पैचार नौक्षा दाट सिंप्ली मीन्स स्केचेज बाया वॉचिंग आउड मतल्स अब माल लो कि तुम्हारा एक रूम है उस रूम के अंदर मैंने CCTV क्यामरा लगा दिया तो तुम उस घर के अंदर पटिकुलर रूम के अंदर जो भी अक्टिविटी कर रहे हो उस CCTV कामरा के अंदर रिकॉर्ड हो जाएगा बिल्कुल उसी तरीके से इमाजिन करो कि पूरा का पूरा ओल्ड क्यालकटा है पुराना वाला क्यालकटा है और मैं एक उल्लू को यहां पेड़ के उपर बिठा दू और यह उल्लू पूरा देख रह है यह आउल पूरा देख रहा है ओल्ड क्यालकटा को और जो जो घट रहा है वो अपने मेमरी में फिक्स कर रहा है और उस उल्लू ने जो जो देखा उसी को मैंने अगर लिख दिया तो इसको बोलते हैं कि उल्लू के नजरिया से चीजों को रिप्रेजेंट करना मतलब मतलब जो कैसे पूरा का पूरा ओल्ड क्याटा है उस ऐल्ड क्या क्या हुआ माल लो की एक उल्लू एक आउल बैठके एक पर एक पेड़ की ऊपर बैठके पूरा देख रहा है कि 10 साल के अंदर कोलकाता किसा था और अल्टीमेटली कैसा बनते जा रहा है यह सब चीज़ एक आउल अनलाइज कर रहा है, अब इस आउल के मेमरी के अंदर जो भी स्टोर्ड है, अगर उसी चीज को हम थोड़ा सा अगर लिख दें, तो इसी को बोलेंगे, जो मैं बता ही तुमको शब्दों में, उसी को बोलते हैं, हुद्टुम पैचार नौक्षा, sketches by a watching owl, कि उस जमाने में कोलकाता में क्या चल रहा था, ये author ये नहीं कह रहा कि देखो, मैंने ऐसा देखा, author कह रहा है, उल्लू ने ऐसा देखा, और उसके perspective में मैं बताने का कोशिश कर रही हूँ, थोड़ा unique है, थोड़ा समझने में समय लगेगा, मैं समझ पाए, तो हुत्म पैशा नौक्षो बेसिकले एक unique तरीका है, चीजों को लिखने का, बनलब एक बहुत ही amazing सा title है, और amazing इसका concept भी है, कि लेखक जो writer है, वो ये नहीं कह रहा कि मैंने देखा, कैलकटा कैसे 10 सालों में change हुआ, लेखक कह रहा है कि इस उल्लू ने देखा है, और वो उल्लू जो देखता है, मैं वहीं लिखता हूँ, समझपा रहे हो, मतलब लेखक अपने उपर जिम्मेदारी नहीं ले रहे है, उल्लू के उपर पूरा responsibility थोप दे रहे है, अब देखना, तुम लोग आगे समझोगे इसी इसको, जब जैसा कि मेरे तुमको बता है कि ये एक पब्लिश कर दिया जाए, तो ऐसा ही हुआ, ये जो पटिकुलर बुक था, इसको 1862 में इसका पहला पार्ट पब्लिश किया गया, और अल्टिमेटली 1864 में पहला पार्ट और आखरी वाला जो पार्ट था, जो बचा हुआ पार्ट था, उसको साथ में अगेन पब्लिश कर कमबाइन करके पब्लिश कर दिया गया, तो तो तुम अपने बुक को रेफर करो, तुमारे बुक के अंदर जो भी डेट मेंशन किया गया, तुम इसको यूज करोगे, ठीक है, अब जरा समझना, दिदी इतना यूनीक तरीका लिखने का, आखिर राइटर का नाम क्या है, तो याद रखना काली प्रसन्न सिनहा, काली प्रसन्न सिनहा, प्लीज याद रखेंगे, सुनाक्षी सिनहा से तुम याद रख सकते हो, काली प्रसन्न सिनहा, तो हुतुम पैशार नौक्षो, the word नौक्षो means to write in a satirical way, कि उपर-उपर से पढ़के हसी आये, लेकिन अंदर उ पॉचिंग आउल या हुतुम पैशार नौक्षा, ठीक है, अब नाव अंडर्स्टैंड कि इसको पहली बार 1862 में इसका पहला पार्ट पब्लिश किया गया, अल्टिमेटली पहला और आखरी पार्ट फिर से 1864 में पब्लिश किया गया, the author और the writer is काली प्रसन्न सिनहा, तो उन्होंने दिखाया, तो देखो, उस समय के कैलकटा के अंदर बहुत सारे चेंजेज देखने को मिले, कुछ ऐसे भी लोग थे जो अंग्रेजों को पसंद करने लगे, not in that sense, कि पसंद मतलब in the loving sense, पसंद मतलब in the sense कि उनको अच्छा लगने लगा अंग्रेजों के अंदर करना, अंग्रेजों के साथ उठना बैठना, मतलब कि सच में वो कुछ ऐसे भी इंडियन बनते चले गए, जो अपने इंडियन होने पर थोड़ा सा अशेम्ड फील करने लगे, और उनको अच्छा लगता था कि हम अंग्रेजों के अंडर काम कर रहे हैं, अंग्रेज कितने महान हैं, ऐसे सोच वाले इंडियन भी थें, कहीं न कहीं उनके बारे में दिखाये गया है, तो उस समय बैसिकली एक शब्द यूश किया जाता था, बाबु लोक, बाबु लोक का मतलब, इन दे संस बाबु लोक नहीं, बाबु लोक यहने आ रहे हैं, बड़े-बड़े ल गये थे, कि कई बार तो यह अंग्रेजों को सपोर्ट कर रहे थे, इनी लोगों को बोला जाता था, बाबु लोक, तो इन बाबु लोको के बारे में डिसकशन किया है, इस पंटिकुलर बुक के अंदर, कि यह बाबु लोक जो थे, यह किस तरीके से, रहना, उठना, बैठ अंग्रेजों के साथ साथ अपना रविया चेंज कर रहे हैं, इसके बारे में दर्शाया, खास करके उस समय के बिंगॉल में किस प्रकार लोग अपना धर्म बदल कर क्रिश्यानिटी के ओर जा रहे हैं, किस प्रकार ब्रामोईजम फैल रहे हैं, अब ब्रामोईजम क्या हो तो वो अपने आपको नकली ब्राह्मन के तरह पुरा वेज भूशा धारन कर लेते थे, so that लोग आपस में उनका रिस्पेक्ट करें, ऐसा भी देखने को मिला, और इसे के बारे में चर्चा उठाया है अपने इस बुक के अंदर, और ओल्ड क्यालकटा का एक पिक्चर हमाने सामने लाकर रख दिया है, तो कहीं न कहीं उपर उपर से जिस तरीके से इनों ने लिखा है, so-called बाबू लोग के बारे में, किस प्रकार से लोग अपना Christianity, मतलब धर्म चेंज कर रहे हैं, इसके बारे में उपर उपर से पढ़के जोंको हसी आ जाएगा, लेकिन अंदर देखो ना कितना ज़्यादा दुख चुपा हुए है, कि देखो, उपर उपर से suppose कुछ ऐसा लिख दिया, कि इसको पढ़के हसी आ रहा है, लेकिन डीप अंदर में मीनिंग तो बहुत जादा दर्दनाख है, कि इंडियन्स कॉंग्रेजों के सामने अब मजा रहे हैं, तो उपर उपर से बहुत ही humorous, बहुत ही funny था ये particular book, लेकिन अंदर से बहुत ही जादा दर्दनाख एक मीनिंग चुपा था, ऐसे टाइप के लिखने के तरीके को बोलता है, satirical writing, जो कि basically ये था, ठीक है, I hope that this video cleared your doubt, अब अगले वीडियो से हम लोग discuss करेंगे, कि किस तरीके से western education India में introduce हुआ, thank you so much for watching, take care, stay safe, bye.